ओके, हेलो चैटर्स, माई नेम इस जोईट एंड यूर वाचिंग रसल चैटर्स बात की शिरु करते हैं, क्लैश ऑफ चैंपियंज जैसी के हम लोगों को नाम से पता लग रहा है, इस पेपर वीव सॉल अबाउट चैंपियंज लेकिन एक चैंपियंज बैट ऐसे जिसके बारे में कुछ बात हो नहीं रही लेकिन वह कमाल धमाल मचा सकती है, इस पेपर या फिर जो भी बनता समय महाँ पर चैंपियंज होता है, तो वह काफी जिता इंट्रस्टिंग और फणी स्टफ करता है, जिसको देखने में काफी मजा आ जाता है, और मतलब एकदम से मूड फ्रेश हो जाता है, और 24-7 चैंपियंज भली कॉमेडी वाला स्टफ है, लेकिन फिर भी WWE के अंदर वो एक टाटल है, और Clash of Champions के अंदर उसका भी डिफेंड होना जुरूरी है, तो गैस ऐसे में रिपोर्ट्स ही हैं कि WWE किसी भी तरीके से कोई ऐसा तरीका ढूंडेगी जिससे 24-7 चैंपियंजिप फीचर हो पाए, Clash of Champions पे-per-view में और जाला फैंस एक् Clash of Champions के अंदर हमें 24-7 Championship के साथ भी कोई कमाल का सेग्मेंट देखने को मिल सकता है, अब क्योंकि Raw और SmackDown Life के एपिसोड जो की WWE के weekly shows होते हैं, वहाँ पर ही 24-7 Championship काफी कमाल करती है, और उसमें भी अब तो पे-per-view है, तो यहाँ पर हम लोग expect कर सकते हैं कि 24-7 Championship के साथ काफी पॉइंट बोला वैसी कर रहा हूं, लेकिन इस बार जो मैच है वो थोड़ा सा fit नी बैटरा क्योंकि वो एक non-title मैच होने वाला है, Roman Reigns vs Eric Rowan की बीच, लेकिन ऐसा लग रहा है क्योंकि Summer Slam में Roman Reigns का मैच नहीं था, तो बाई Clash of Champions में WWE को ने डालना था, और बाई Summer Slam के त पॉइंट कर देंगे, क्योंकि WWE ने जिस सरे के SmackDown Live के एपिसोड में दिखाया है, Roman को, अगर ऐसा होता है, तो मैं तो थोड़ा सा शौक हो जाऊंगा, तो guys, इस मैच के अंदर पॉसिबिल हमें ये देखने को मिल सकता है, कि Rowan यहाँ पर काफ़ी जधा डॉमिनेट करेंगे और क्योंकि नोड इसक्वालिफिकेशन का मैच है, तो ऐसे में एक तरफ Monster, एक तरफ Powerhouse, तो यहाँ पर Brutality तो होगी, तो guys, यहाँ बार WWE मैच को कुछ ऐसे प्लैन कर सकती है, कि इस मैच में जाता टाइम, Eric Rowan ही डॉमिनेट करते विए दिखाये देंगे, लेकिन जो इस मै अगर रखा हुआ है, और वो यह, कि Daniel Ryan यहाँ पर आएंगे, वो सभी को सर्प्राइस करेंगे, और वो कन्फरंट कर सकते हैं, दबिग डॉमन रेंज को, और यह चीज़ लीट करेगी, WWE के अगले पेपर विए हैलनेसल 2019 के लिए, जहाँ पर फाइनली, Daniel Ryan वर्सिस रोमन रे तो इस मैच से भी हम लोग expect कर सकते हैं, कुछ बड़े surprises and shocking things, Clash of Champions की सबसे ज़्यादा shocking चीज़ तब हो सकते हैं, जब possibly former Universal Champion The Beast Incarnate Brock Lesnar, Clash of Champions में करेंगे अपना return, और वो भी WWE Championship के मैच में जुकी होगा, Kofi Kingston vs Randy Orton की बीच, अब गाइस मैं आपको एक बिल्कुल latest update बता दू और वो ये कि जैसे कि आपको पता है कि SmackDown जब Fox पर जा रहा है, तो वहाँ पर तो already Brock Lesnar का advertise किया जा रहा है, जो कि पहले सी सामने आज चुका है, हाले कि WWE ने still इसके बारे में कुछ भी ऐसा खुल कर बात नहीं करी है, और वो तो भाई करेंगे भी नि, क्योंकि आपने plans को अबी से सामने नहीं लाना चाहते है, लेकिन जो बिलकुल एक लेटर्स अपडेट है, वो ये कि possibly SmackDown जब Fox पर जाएगा, उससे पहले ही हमें Brock Lesnar return करते वे दिखाए दे सकते हैं WWE के अंदर, और गाईस अगर Brock Lesnar WWE में वापस आ रहे हैं, तो इसका जरू कोई सेंस बनता है, कि भाई कोई एक appearance है, उसके लिए Brock Lesnar आगा है, जरूर जब Brock Lesnar आते हैं तो कुछ ना कुछ बड़ा होता है, उसके बीचे कोई बड़ा reason होता है, और गाईस क्योंकि अब WWE के plans हैं कि Brock Lesnar को Raw से इठाकर SmackDown Life पर डाला जाए, Fox के ऐसी demand है, और वैसे भी WWE का focus अब SmackDown Life के ओपर क इसे finally Randy Oton हरा देंगे Kofi Kingston को, और guys वो बन जाएंगे WWE Champion, और मैं आपको पहले हो बता चुका हूँ कि कोफी Kingston का title reign काफी लंबा हो चुका है, तो ऐसे में WWE के या फिर Fox की डिवांड हो सकती कि उनको एक बड़ी Championship के लिए फ्यूड चाहिए, मतलब Randy Oton और Brock Lesnar से बैटर मुझ कर सकते हैं, Brock Lesnar यहाँ पर आकर अपना Finisher F5 काफी बार हिट कर सकते है, Randy Oton को और इस तरह से WWE Championship को raise करेंगे और statement देंगे कि आगे उनके क्या plans हैं, और जिब SmackDown Fox पर जाएगा तो वहाँ पर हमें Randy Oton and Brock Lesnar के बीच WWE Championship के लिए program देखने को मिल सकता है, तो guys यह कुछ ऐसी चीज का एक better pay-per-view बन जाए, तो comment करके आप लोगों को बताना है कि इन तीन में से कौन सी एक चीज आप लोग ज़रूर देखने चाहेंगे, Class of Champions में, वीडियो गयाज अगर आपको अच्छी लेगी तो प्लीज लाइक किए बेने करी में जाना, साथ ही साथ आप लोग कर सकते है चैनल को सबस्क्राइब और नोटिफिकेशन बेल को आपके आपको मारे चैनल पर सी तरह से प्रो रस्लिंग से जुड़ी सारी बाते जानने को मिलती रहें, सुस्यू गैसे माई नेक्स वीडियो